तो दोस्तों, बांग्लादेश के खिलाफ खेले गए दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में जमकर गरजा संजू सैमसन का बल्ला, जहां बांग्लादेशी गेंदबाजों के परखच्चे उड़ाते हुए संजू सैमसन ने एक बार फिर से टी ट्वेंटी मैच में चौके कम और छक्के ज़्यादा लगाते हुए ठोक दिया टी ट्वेंटी का सबसे तेज तरार शतक और लगभग हार चुके मुकाबले में बांग्लादेश के जबड़े से जीत को छीनकर टीम इंडिया को दिलाई दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में रोमांचक जीत। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने पसंदीदा क्रिकेट चैनल में। हम आपको भारत और बांग्लादेश के बीच चेन्नई के चेपक स्टेडियम में खेले गए सीरीज के दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले की काफ पूरी की पूरी बॉल बाय बॉल रोमांचक हाईलाइट आपको दिखाने वाले हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप ऋषभ पंत और संजू सैमसन में से किसे भारतीय टीम का सबसे बेहतरीन विस्फोटक तूफानी भी विकेट कीपर बल्लेबाज मानते हैं, कमेंट में ज़रूर बताएं। और वीडियो पसंद आए तो इसे एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर करना बिल्कुल भी ना भूलिए। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि बांग्लादेश की टीम भारत दौरे पर तीन टी ट्वेंटी मुकाबलों की रोमांचक सीरीज खेलने के लिए पहुंच चुकी है, जहां पर दोस्तों हाल ही में खेले गए पहले टी ट्वेंटी मुकाबले में बांग्लादेश की टीम ने शानदार प्रदर्शन किया था और सीरीज में एक जीरो की अजय बढ़त बना रखी थी। लेकिन इसी बीच सीरीज का दूसरा टी ट्वेंटी मुकाबला चेन्नई के चेपक में देखने को मिला, जहां भारतीय टीम के कप्तान सूर्यकुमार यादव ने इस मुकाबले में टॉस जीता और पिच को देखते हुए पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। इसके बाद बांग्लादेश के लिए रनों की बारिश करने के इरादे से बांग्लादेश के दो धाकड़ ओपनर बल्लेबाज तंजीद हुसैन और लिटन दास की एंट्री होती है। तो वहीं टीम इंडिया के लिए पहले ओवर की गेंदबाजी करने आते हैं मोहम्मद सिराज। लेकिन दोस्तों, पहले ही ओवर में तंजीद हुसैन के द्वारा अपने ही रंग में बल्लेबाजी देखने को मिलती है और बैक टू बैक दो बाउंड्री लगा दी जाती है, जबकि दोस्तों अंतिम गेंद पर लिटन दास के द्वारा गगनचुंबी छक्का जड़ दिया जाता है और पहले ही ओवर में सोलह रन बटोरे जाते हैं, जबकि दूसरे ओवर में गेंदबाजी जाती है अर्शदीप सिंह के हाथों में। लेकिन दोस्तों तंजीद हुसैन तो रुकने का नाम ही नहीं लेते हैं और दूसरे ओवर की पहली गेंद पर चार रनों से वो एक बार फिर से इस ओवर की शुरुआत करते हैं, जबकि दोस्तों अंतिम दो गेंदों पर बैक टू बैक दो लगातार गगनचुंबी छक्के लगाते हुए एक बार फिर से लिटन दास इस मुकाबले में अपनी टीम को ठोस शुरुआत देने में कामयाब हो जाते हैं और पावर प्ले के दौरान ही टीम का स्कोर पचपन रनों के पार पहुंचा जाता है। लेकिन सातवें ओवर में टीम को पहला बड़ा झटका लगता है, अर्शदीप सिंह के द्वारा दिया जाता है। यहां पर खतरनाक साबित हो रहे लिटन दास को पैंतालीस के स्कोर पर कैच आउट करवा दिया जाता है, जिसके बाद नए बल्लेबाज कप्तान हुसैन शांतो की एंट्री होती है, जबकि दूसरे तंजीद हुसैन और हुसैन शांतो के साथ मिलकर आगे का मोर्चा संभालते हुए रियान पराग के एक ही ओवर में दो छक्के और दो चौकों की मदद से बीस रन जड़ दिए जाते हैं और इसके बाद तो दोनों ही बल्लेबाज रुकने का नाम नहीं लेते हैं और अपने ही अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए अच्छी गेंदों को छोड़ते हुए खराब गेंदों को बाउंड्री लाइन के बाहर पहुंचाने का काम करते हैं। लेकिन दसवें ओवर में अक्षर पटेल बांग्लादेश के दो बल्लेबाजों को क्लीन बोल्ड करते हुए बांग्लादेश की पूरी तरीके से टॉप ऑर्डर बल्लेबाजों को ध्वस्त करने का मौका काम करते हैं, जहां पर कप्तान शांतो मात्र चार ही रन बनाकर आउट हो जाते हैं। तो वहीं दोस्तों तंजीद हुसैन भी उनचास के स्कोर पर क्लीन बोल्ड होकर डग आउट की ओर लौटना पड़ता है। लेकिन दोस्तों अब नए बल्लेबाज तौहीद हृदय का साथ देने के लिए साकिब अल हुसैन की एंट्री होती है, जहां पर पहले दोनों ही बल्लेबाज फूंक फूंक कर बल्लेबाजी करना जारी करते हैं और सिंगल डबल के साथ ही टीम को स्कोर को आगे बढ़ाते हुए भारतीय टीम के तेज गेंदबाजों के साथ मिलकर स्पिन गेंदबाजों का सामना करने का काम करते हैं और दोनों ही बल्लेबाज मिलकर बेहतरीन तालमेल के साथ बल्लेबाजी करते हुए लगातार रनिंग बिटवीन के साथ सिंगल डबल के साथ टीम के स्कोर को आगे बढ़ाते हुए चलते हैं। और पंद्रहवें ओवर में ही बांग्लादेश का स्कोर चार विकेट खोकर स्कोर बोर्ड पर एक सौ चौवालीस रनों तक पहुंच जाता है, जहां सोलह ओवर में तौहीद इरद हरद आवेश खान को टारगेट करते हुए एक और दो चौके की मदद से चौदह रन बटोर लिए जाते हैं। जबकि दोस्तों सत्रहवें ओवर में एक बार फिर से साकिब अल हुसैन के द्वारा तीन लगातार छक्के बाउंड्री जड़ दी जाती हैं और विस्फोटक अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए दोनों ही बल्लेबाज अपना विकराल रवैया दिखाते हुए भारतीय टीम के गेंदबाजों पर कहर बनकर टूट पड़ते हैं। लेकिन सत्रहवें ओवर में रिंकू सिंह ने द्वारा काफ़ी घातक गेंदबाजी देखने को मिलती है और आते ही इसे ओवरों की दो गेंदों में दो विकेट लेकर बांग्लादेशी बल्लेबाजों की पूरी तरीके से हवा खोलकर रख देते हैं, जहां पर सबसे पहले साकिब अल हुसैन को इकतालीस के स्कोर पर क्लीन बोल्ड कर देते हैं। तो वहीं दोस्तों इसी ओवर की अंतिम गेंद पर तौहीद हृदय भी बड़ा शॉट खेलने के चक्कर में बयालीस के स्कोर पर कैच आउट होकर पवेलियन की ओर लौट जाते हैं और इस प्रकार से बांग्लादेश को लगने में वाला छठवां झटका होता है। लेकिन दोस्तों इसके बाद मोहम्मद उल्लाह का साथ देने के लिए नए बल्लेबाज मेहदी हसन एंट्री होती है। यहाँ पर अंतिम के कुछ ओवरों में ज़बरदस्त में बल्लेबाजी इन दोनों ही बल्लेबाजों के द्वारा ही दी की जाती है और भारतीय टीम के लोअर ऑर्डर गेंदबाजों पर पूरी तरीके से हावी होना शुरू होते हुए दोनों ही बल्लेबाज मिलकर टीम के स्कोर को तेजी से दो सौ रनों से नज़दीक पहुंचाने की भरपूर कोशिश करते हैं। लेकिन दोस्तों उन्नीसवें ओवर में मोहम्मद उल्लाह के रूप में सातवां बड़ा झटका लगता है। तो वहीं अंतिम ओवर में अर्शदीप सिंह तीन गेंदों में तीन विकेट लेकर बांग्लादेश बल्लेबाज का सुपड़ा साफ कर देते हैं और इस प्रकार से बांग्लादेश की पूरी टीम पूरे बीसवें ओवर में ऑल आउट होते हुए स्कोर बोर्ड पर एक सौ पचासी रन बना पाती है और टीम इंडिया को इस मुकाबले में जीत हासिल करने के लिए एक सौ छियासी रनों का विशाल लक्ष्य दे दिया जाता है। दोस्तों, इसके बाद अर्शदीप सिंह के द्वारा सबसे ज़्यादा विकेट छः विकेट लेकर जाते हैं। लेकिन दोस्तों, इसके बाद बड़े लक्ष्य का पीछा करने टीम इंडिया के दो धुआंधार ओपनर बल्लेबाज यशस्वी जायसवाल और शुभमन गिल मैदान पर मौजूद हो जाते हैं, जिनके कंधों पर टीम इंडिया को एक ठोस शुरुआत दिलाने की जिम्मेदारी सौंपी जाती है। तो वहीं पहले ही ओवर में मुस्तफिजुर रहमान को टारगेट करते हुए Shubman Gill back to back दो लगातार चौके शुरू की दो गेंदों में जड़ देते हैं, जबकि अंतिम गेंद पर यशस्वी जायसवाल मिड विकेट के ऊपर से एक सौ एक मीटर का गगनचुंबी छक्का जड़ देते हैं। जबकि दोस्तों दूसरे ओवर में तंजीद हुसैन साकिब को टारगेट किया जाता है और इस ओवर में दोनों ही बल्लेबाज मिलकर दो छक्के और दो चौकों की मदद से बीस रन बटोर लेते हैं। इसके बाद तो दोस्तों दोनों ही बल्लेबाज रुकने का नाम नहीं लेते हैं और अपने ही रंग में बल्लेबाजी करते हुए विस्फोटक और रवैया अपनाते हुए बांग्लादेशी गेंदबाजों पर कहर बनकर टूट पड़ते हैं, जहां पर दोनों ही बल्लेबाज अच्छे गेंदों को छोड़ते हुए खराब गेंदों को दर्शक दीर्घ के बाहर पहुंचाने का काम करते हैं और पावर प्ले में टीम इंडिया का स्कोर बिना विकेट खोए साठ रनों के पार पहुंचा जाता है। लेकिन सातवें ओवर में आते ही स्पिन गेंदबाज कसाकी अल हुसैन भारतीय टीम के ताबूत में किल ठोकने का काम करते हैं और सबसे पहले यशस्वी जायसवाल को पैंतीस के स्कोर पर कॉटन बोल्ड कर देते हैं। जबकि दोस्तों इसी ओवर की अंतिम गेंद पर शुभमन गिल भी स्लिप में कैच आउट होकर डग आउट की ओर लौट जाते हैं और इस प्रकार से भारतीय टीम को एक ही ओवर में दो बड़े झटके देखने को मिलते हैं। लेकिन दोस्तों अब उम्मीद की किरण बनकर आते हैं कप्तान सूर्य कुमार यादव, जो कि आते ही उनका साथ दिया जाता है ऋषभ पंत के द्वारा और मैदान पर आते ही दोनों ही बल्लेबाज बेहतरीन तालमेल के साथ बल्लेबाजी करना शुरू करते हैं और अपने ही रंग में बल्लेबाजी करते हुए बांग्लादेशी गेंदबाजों पर कहर बनकर टूट पड़ते हैं, जहां पर दोनों ही बल्लेबाज लगातार रनिंग बिटवीन के साथ अच्छी गेंद गेंदों को छोड़ते हुए खराब गेंदों को दर्शक दीर्घ के बाहर पहुंचाने का काम करते हैं। यहां पर सबसे पहले नौ ओवर में सूर्या के द्वारा दो और छक्के और दो चौके लगा दिए जाते हैं। तो भाई दसवें ओवर में ऋषभ पंत का बल्ला भी जम के ग्रासता के आए और तीन लगातार बाउंड्री इसी ओवरों में जड़ दी जाती हैं और दसवें ओवर में टीम इंडिया का स्कोर बोर्ड पर सौ रनों के पार पहुंच जाता है। लेकिन दोस्तों इसके बाद तो ऋषभ पंत रुकने का नाम ही नहीं लेते हैं और चौबीस रनों की ताबड़तोड़ पारी खेलते हुए कैच आउट होकर पवेलियन की ओर लौटते हैं, जिसके बाद उनका स्थान लेने के लिए खुद संजू सैमसन का मैदान पर मौजूद होने पड़ता है। और इसके बाद सूर्य कुमार यादव के साथ मिलकर आगे का मोर्चा संभालते हुए दोनों ही बल्लेबाज बेहतरीन लय में बल्लेबाजी जारी कर देते हैं, जहां पर सबसे पहले चौदहवें ओवर में सूर्य कुमार यादव एक छक्का और एक चौके की मदद से मात्र चौबीस गेंदों में ही अपना पचासा पूरा कर लेते हैं। और पंद्रहवें ओवर में टीम इंडिया का स्कोर बोर्ड पर एक सौ चौवालीस रनों तक पहुंच जाता है, वो भी चार विकेट खोकर। लेकिन दोस्तों इसके बाद सूर्य कुमार यादव का आतंक देखने को मिलता है और सूर्य कुमार यादव विस्फोटक अंदाज में बल्लेबाजी करना जारी कर देते हैं और पूरे ही अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए भारतीय टीम के लिए रनों की बारिश करते हुए चले जाते हैं, जहां पर दोनों ही बल्लेबाज मिलकर बॉल देखो और बॉल फेलो वाले नियम के तहत बल्लेबाजी को जारी करते हैं। लेकिन एक छोर से टीम इंडिया को लगातार विकेटों का पतझड़ सा शुरू हो जाता है। वहां पर सबसे रोमांचक हार्दिक पांड्या जल्दबाजी के चक्कर में सस्ते में अपना विकेट गंवा बैठते हैं, जहां पर उनके द्वारा मात्र चार रनों का योगदान दिया जाता है और साकिब अल हुसैन एक ही ओवर में भारतीय टीम को दो बड़े झटके देते हैं, जहां पर हार्दिक पांड्या के आउट होते ही नए बल्लेबाज रिंकू सिंह आते हैं और रिंकू सिंह भी जल्दबाजी के चक्कर में गलत शॉट खेलते हुए पहली गेंद पर क्लीन बोल्ड हो जाते हैं और भारतीय टीम पूरी तरीके से बैकफुट पर आ जाती है। लेकिन दोस्तों अभी भी अंतिम के तीन ओवरों का खेल शेष बचा रहता है और अब सूर्या भी आउट हो जाते हैं, जहां पर संजू सैमसन का साथ देने के लिए शिवम दुबे की एंट्री होती है और इसके बाद दोनों ही बल्लेबाज मिलकर बॉल देखो और बॉल पेलो वाले नियम के तहत बल्लेबाजी करते हुए बांग्लादेश के गेंदबाजों के परखच्चे उड़ाने का काम करते हैं। यहाँ पर उन्नीसवें ओवर में संजू सैमसन के द्वारा छब्बीस रन बटोरे जाते हैं और जबकि दोस्तों अंतिम ओवरों में टीम इंडिया को इस मुकाबले में जीत हासिल करने के लिए अभी भी रन बीसवें रनों की दरकार होती है। लेकिन पहली दो गेंदों पर शिवम दुबे ने दो छक्के लगातार चौके जड़ते हुए इस मुकाबले में टीम इंडिया को बनाते हुए रखते हुए, जिसके बाद सर पर कफन बांध करके आए संजू सैमसन अंतिम की दो गेंदों पर दो लगातार गगनचुंबी छक्के जड़ देते हैं और इस प्रकार से लगभग हार चुके मुकाबले में नामुमकिन को मुमकिन करते हुए बांग्लादेश के जबड़े से जीत को छीनकर टीम इंडिया को तीन विकेट से शानदार तरीके से जीत हासिल करवा देते हैं। और इस पूर्ण प्रकार से दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में संजू सैमसन के द्वारा खेली गई धुआंधार पारी की बदौलत भारतीय टीम दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले को तीन विकेट से जीत हासिल कर लेती है और सीरीज में एक एक की बराबरी कर लेती है।